एक हीलिंग टेक्निक है जिसको बोलते हैं एरोमा थेरेपी। एरोमा थेरेपी, और जो लोग एरोमा थेरेपी यानी खुशबू के साथ थेरेपी, और जो लोग एरोमा थेरेपी करते हैं ना, वो जानते हैं कि कौन सी प्रॉब्लम के लिए कौन सी खुशबू ज्यादा काम आएगी। ऑलराइट, कौन सी खुशबू आपको दी जाए जिससे कि आपका, आपका दर्द ठीक हो सकता है। मेरा एक स्टूडेंट था, ओके, था क्या है, और मेरा दोस्त भी है परिमल करके, उसकी वाइफ की तबीयत खराब रहती थी, तो वो काफ़ी समय तक कोशिश कर रहा था ठीक करवाने की, डॉक्टर्स वगैरह इलाज वगैरह काफ़ी सारी चीज़ें चल रही थी, और उसने वो भी बड़ा एक्सपेरिमेंट करता रहता था। तो एक रात उसने एक्सपेरिमेंट किया। क्या एक्सपेरिमेंट किया? माइंड प्रोग्रामिंग का एक, एक एक्सपेरिमेंट होता है। वो माइंड प्रोग्रामिंग का एक्सपेरिमेंट क्या है वो मैं लेटर आपको बताऊंगा, लेकिन इसने इस एक्सपेरिमेंट में ये क्या किया कि एक पर्टिकुलर खुशबू, रात भर एक ऑडियो चलाया और उसमें ये खुशबू, उसका नाम और वो करके उस, उसमें ऑडियो में ये डाला कि this is your healing fragrance, ये आपको ठीक करने वाली खुशबू है। तो माइंड में हजारों बार ये इनपुट गया। रात को मान लीजिए आठ घंटे वो बीमार पेशेंट सो रहा है और आठ घंटे तक, और आप में से घर में किसी के भी घर में कोई बीमार है तो ये ट्राई कर लीजिएगा, बहुत हेल्प करेगा, राइट। घर में कोई बीमार है, बिस्तर में है, कहीं पे भी है, किसी भी लेवल पे बीमारी है, चाहे थर्ड स्टेज है, कैंसर फोर्थ स्टेज है, कट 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 कुछ भी है, तो ऐसी कोई खुशबू, एक जेन्युइन तरह की कोई भी गुलाब की खुशबू हो सकती है, किसी भी तरह की खुशबू, एंड वो करने के बाद उसी पेशेंट की आवाज में उन्हें कहिए कि कॉन्फिडेंस के साथ ये बोलिए, इस खुशबू का मतलब I am getting healed, ये खुशबू मेरी हीलिंग खुशबू है। तो परिमल ने यही किया, ये खुशबू हम हीलिंग खुशबू है, ये करके प्रोग्रामिंग कर दी, रात भर दस, दस पंद्रह बीस रातों तक वो चला दिया। और उसके बाद वही फ्रेग्रेंस रोज सुबह परफ्यूम या उसी फ्रेग्रेंस का परफ्यूम, उसी फ्रेग्रेंस का टेलकम पाउडर, उसी फ्रेग्रेंस का रूम फ्रेशनर, और घर में हर जगह वही फ्रेग्रेंस। और उससे क्या होता है, धीरे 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 ब्रेन के अंदर हिट करता है। ओ अनकॉन्शियसली आपका माइंड हर बार कॉन्शियस अनकॉन्शियसली आपका नाक, नाक सांस तो लेगा, जितनी बार सांस ले रहा है अंदर ये खुशबू हिट हो रही है, अंदर खुशबू हिट होते ही SubconsciousMind क्या कर रहा है, अच्छा इसका मतलब हीलिंग, अच्छा इसका मतलब हीलिंग, अच्छा इसका मतलब हीलिंग, इसका मतलब हीलिंग। वाओ दोस्तों मैजिक है। कई सारी चीजें हमें नहीं पता, बट हम छोटी चीजें, आसान चीजें हैं और कुछ नहीं कर सकते। कोई ऐसा ही कुछ you know हाथ पे बांध लो एंड कह दीजिए इसका मतलब हीलिंग, किसी भी तरह से प्रोग्राम कर दो उस चीज को। आप अपने मोबाइल को प्रोग्राम कर दो, this means healing, this means wealth, I am going to be very successful. इसको हाथ लगाया मतलब I am going to be very successful. आप अपने मोबाइल को, अपने हर चीज को धीरे धीरे प्रोग्राम कर सकते हो। इसको, इसको बोलते हैं कि आप पॉजिटिव प्रोग्रामिंग या पॉजिटिव एनवायरनमेंट बना रहे हो। आप अपना एनवायरनमेंट अपने हाथ से क्रिएट कर रहे हो।
तो आपने ये सिंबल या ये फोटोग्राफ और इसी के ऊपर पेपर पे आपने वो खुशबू लगा दी जो आपको सबसे अच्छी लगती है। एंड यू नो व्हाट, आपने अपना वातावरण डिजाइन कर लिया। इसको बोलते हैं गोल प्रोग्रामिंग। आपने गोल सेट किया और अब आप अपने SubconsciousMind को, अभी तो आपको बार-बार याद दिलाना, अरे मेरा गोल क्या था, अरे घर लेना है, बार-बार आपको याद दिलाना पड़ता है। लेकिन अब जब आप इस तरह से अनकॉन्शियसली आप इस तरह का प्रोग्रामिंग करते हैं, खुशबू मतलब I am going to be winner, automatically आपका SubconsciousMind कई तरहों से इन चीजों को याद रखता है, कई तरह से इन चीजों को याद रखने लग जाता है। It becomes an effortless focus on your goal. Effortlessly आपका गोल अचीव होने का ये तरीका है दोस्तों। आप कहते हैं सर इसके अलावा क्या-क्या कर सकते हैं, तो अब लास्ट चीज इसमें दोस्तों, इस पेपर के तीन कॉपी मिनिमम बनाना है आपको। कितनी कॉपी? तीन कॉपी मिनिमम बनाना है और हाथ से बनाना है। कई लोग मुझसे पूछते हैं सर हम कंप्यूटर पे ये करें तो चलेगा? नहीं चलेगा। अच्छा, कई लोग थोड़े कंजूस टाइप के होते हैं, वो क्या करते हैं, पेन और पेपर की शाही बचाने की कोशिश करते हैं। तो वो क्या करते हैं, मान लीजिए ये एक पेपर है तो एक गोल के लिए ऐसे छोटा कर दिया, दूसरे गोल के लिए इधर, फिर तीसरे गोल के लिए इधर, फिर चौथे गोल के लिए इधर, फिर छठे गोल के लिए इधर। नहीं करना है ये, ओके। पेपर पे हो सकता है एक ही पेपर पे आप ऐसे एरोज वेरोज बना के हर गोल के लिए दस गोल एक ही पेपर पे लिख सकते हैं। छोटा छोटा अगर आपने पेन से लिखा तो हो जाएगा। यहीं पे एक छोटा सा स्वास्तिक बना दिया, जो भी आपको बनाना है वो कर दिया। लेकिन एक ही पेपर पे छह गोल नहीं करने आपको, एक पेपर पे सिर्फ, एक पेपर पे सिर्फ आपको एक goal, alright, one paper one goal, पूरा बड़ा, ठीक है, नंबर वन। अच्छा, तो हमने आपको बताया कि इसकी कितनी कॉपी बनानी है, तीन कॉपी। किससे बनानी है? अपने हाथ से। अपने हाथ से आपको पेन से लिखना है, ऑलराइट। अच्छा, एक इसमें प्रिकॉशन आपको लेना है, तीनों कॉपीज में जो भी लिखा हुआ है वो उस तरह से लिखा हुआ है जो मैंने कल बताया था। Positive, present tense, feeling word, hurray, wow, yahoo, जो भी आपको लिखना है। माता पिता, भाई बहन, परिवार वाले, टीम, रिलेटिव्स, दोस्त, आप जिनको सबसे ज्यादा चाहते हैं उन सभी का नाम भी लिख सकते हैं, उन सभी को भी वहां लगा सकते हैं, उनकी फोटो भी वहां लगा सकते हैं। You can do that. उनका नाम उस गोल में होना चाहिए। भगवान को धन्यवाद देना ही देना है। भगवान का एक सिंबल अगर आप लगा सकते हैं तो that will be great. Oval shape में आप लिख रहे हैं, एरोज बना रहे हैं, आपने ये मिनिमम किया, उस पर फ्रेग्रेंस लगा रहे हैं। ये सभी काम तीनों पेपर पे सही सही तरीके से करना है और शब्दों में एक भी शब्द में डिफरेंस ना आए। अगर तीनों पे पहले हुर्रे लिखा है तो तीनों पे पहले हुर्रे होगा। एक एक शब्द वर्ड टू वर्ड सेम होना चाहिए और, अ, उनका सीक्वेंस शब्दों का सेम होना चाहिए।
Is that is that okay? Is that okay? Are you ready? Are you are you in sync with me everybody? समझ में आ रहा है? अगर समझ में आ रहा है तो नीचे लिख दीजिए चैट विंडो पे आई लव इट, या याहू, या वाओ, या ऑसम, या मजा आ रहा है, या फिर लिख दीजिए यू रॉक। आपके लिए लिख दीजिए, एक दूसरे के लिए लिख दीजिए, ओके, जिसके लिए लिखना है। हमें क्या करना है, तीन मिनिमम आपको इस पेपर की कॉपीज बनानी है। और तीन पेपर की कॉपीज का क्या करना है, एक कॉपी आपको आपके बेडरूम में लगानी है, ओके, बेडरूम में। क्यों? क्योंकि बेडरूम में रोज आप जाएंगे ही जाएंगे, सोने के लिए जाएंगे ही जाएंगे। ये कभी-कभी हो सकता है कि आप ड्राइंग रूम में ना जाएं, लेकिन बेडरूम में आप जाएंगे। ड्राइंग रूम में नहीं लगाना है, क्योंकि ड्राइंग रूम में आपसे मिलने कई लोग आ सकते हैं, आपके पड़ोसी, आपके रिलेटिव्स, आपके आप नहीं चाहते ऐसे लोग भी, आपको, आपको पसंद नहीं है वो लोग भी। और वो लोग जब इसे देखते हैं तो कहीं ना कहीं आपके मन में भी हो सकता है उनकी किसी बात से डाउट पैदा हो जाए, या वो लोग हो सकता है आपकी तरफ गलत एनर्जी चैनलाइज करना शुरू कर दें। क्योंकि देखिए ये एनर्जी का वर्ल्ड है, इसमें पॉजिटिविटी काम करती है तो नेगेटिविटी भी काम करती है। कई लोग मुझसे पूछते हैं सर क्या ब्लैक मैजिक काम करता है? इनफैक्ट एक मेरे पास अभी कमेंट भी आया था चार पांच महीने पहले, मतलब चार पांच दिन पहले अपने इसी सेशन में कि सर मैं ब्लैक मैजिक का शिकार हूं, कुछ मेरा काम धंधा नहीं चल रहा है, प्लीज हेल्प करें, कुछ हो सकता है क्या? तो मैं आपको एक ही कहूंगा, अगर ब्लैक मैजिक काम कर रहा है तो व्हाइट मैजिक भी काम करेगा। वो लोग आपकी तरफ ब्लैक मैजिक कर रहे हैं, आप अपना व्हाइट मैजिक करें। आप पहले तो अपने चारों तरफ एक ऐसा आवरण ऊर्जा से बना लें, मतलब कैसे बनाना है उसको इमेजिन करना है, आपके चारों तरफ एक शील्ड बनी हुई है पॉजिटिव एनर्जी की, और वो शील्ड आप तक किसी की भी नेगेटिव ऊर्जा आते ही उस शील्ड से टकरा के रुक जाती है। इनफैक्ट रोज घर से निकलने से पहले इमेजिन करें, hey shield I invite you, भगवान मेरे चारों तरफ एनर्जी की शील्ड बना दे। और इमेजिन करें कि आप एक शील्ड के अंदर हैं जो कि अदृश्य शील्ड है, आप तक कोई भी नेगेटिव ऊर्जा आने ही नहीं दे रही है। आप अपने घर में पॉजिटिव एनवायरनमेंट रखें, इसीलिए कहते हैं मंत्र उच्चारण करें, इसीलिए कहते हैं घी का दिया जलाएं, इसीलिए कहते हैं प्यूरिफिकेशन करें, इसीलिए कहते हैं नमक के पानी का या फिनाइल का पोछा लगाएं, इसीलिए कहते हैं कि घर में जाले वाले नहीं होने चाहिए, इसीलिए कहते हैं कि आपका नल वल टपकता हुआ नहीं होना चाहिए, पुरानी चीजें नहीं रहनी चाहिए। जनरली लोगों के घरों में कबाड़ पड़ा रहता है क्योंकि लोग कहते हैं रद्दी में बेचेंगे, इकट्ठा करते रहते हैं सालों तक, कभी भी नहीं होना चाहिए। रद्दी के लालच में मत रहिए। आज कबाड़ हुआ, आज उसे कचरे में डिस्पोज ऑफ कर दीजिए, नहीं तो ज्यादा से ज्यादा दस पांच दिन के अंदर उसे डिस्पोज कर दीजिए। अगर ऐसा कोई कचरा कहीं पे दबा हुआ पड़ा है, भकारी के अंदर लोगों के जनरली घरों में एक ऐसी जगह होती है जहां वो ठूसे जाते हैं सारी चीजें, उसकी हर महीने हर दो चार महीने में सफाई होनी चाहिए। दोस्तों हमारे पूर्वज जो थे ना बड़े साइंटिफिक थे, इसीलिए हमारे प्रचलन बना दिए गए दिवाली के टाइम पे पूरे घर की सफाई करो। और दिवाली के टाइम पे हर एक घर की सफाई इसीलिए होने लग गई क्योंकि हमें तो पता नहीं लॉजिक, हम तो सोचते हैं दिवाली है इसलिए सफाई कर रहे हैं, लेकिन उसके पीछे लॉजिक ये है कि जहां जहां बहुत ज्यादा क्लटर है, इसके ऊपर एक थोड़ा आधे घंटे का सेशन मैं लूंगा बाद में, जहां जहां बहुत ज्यादा कचरा है वहां वहां नेगेटिव एनर्जी है, हमें उसे प्यूरिफाई करना है, हमें उसे पावरफुल बनाना है, हम उस एनर्जी को हमें चेंज करना है पूरा।
ऑलराइट, तो पहली कॉपी कहां लगाएंगे? बेडरूम में। बेडरूम में जितनी बार, और बेड के बिल्कुल सामने लगाइए, उठते ही आपको ये दिखे, तो सोते समय भी आपको ये दिखेगा, उठते ही, भले आप इसको कॉन्शियसली पढ़ें या ना पढ़ें, जैसे ही आपको ये दिखेगा आपके माइंड को ये खट से रिमाइंडर आ जाएगा कि I know what is written in this, मुझे पता है इसमें क्या लिखा हुआ है, मैं जानता हूं यहाँ, यहाँ क्या लिखा हुआ है। ऑलराइट, सो माइंड को रिमाइंडर जाता रहेगा।